बात समधा कर्मियों जरा सोच कर देखिये क्या तीन हजार में आप अपना और अपने परिवार का पेट पाल सकते हैं सोच कर देखिये क्या इस दौर में तीन हजार रुपे में इस दिन्दी की गाड़ी खीची जा सकती है बड़ा जीब सा लग रहा होगा ना लेकिन समधा कर्मियों की हालत ऐसी ही है राजस्तार में समधा कर्मिय ठेला पट्री और मजदूरों से भी बत्तर जिन्दी की जीने को मजबूर हो चले है समधा कर्मी लंबे वक्त से अपनी मांगों को पूरा करने की मांग कर रहे है लेकिन नतीजा आज भी सिफर सौ बातों की एक बात पर अगर गौर करें तो समधा कर्मियों की ये हालत करने में सरकारों का ही हाथ है सरकारे अगर चाहती तो समविदा कर्मियों के दिन भी बदल सकती थी अच्छे ला सकती थी लेकिन अफसोस सरकारे तो बदलती गए लेकिन समविदा कर्मियों की किस्मत आज तक नहीं बदे आज इसी पर करेंगे बहस उससे पहले आप देखें यह पॉर्ट राजस्थान में सम्विदा कर्मी बड़े मुश्किल दौर से गुजर रही है। सम्विदा कर्मियों की हालत मजदूर से भी बत्तर हैं जिससे उनकी जिंदगी अंधेरे में डूपती जा रही है। सम्विदा कर्मियों की आधी जिंदगी सरकार के आगे धर्णा प्रदर्शन में गुजर जाती है सरकारे बदल जाती है लेकिन सम्विदा कर्मियों की हालत नहीं बदलती सम्विदा कर्मियों को घर चलाने तक के लिए पैसे नहीं मिलती जिससे टंग आकर कई बार संविधा कर्मी मौत को घले लगा लेते हैं पांच हजार रुपए तक का बेतन पाने वाले संविधा कर्मी सड़क किनारी लगाने वाले रेडी पट्री और मजदूरी करने वाले से भी बुरी जिंदगी गुजारने को मजबूर है लेकिन सूबे में नई सरकार आने के बार समविदा कर्मियों को उट की मुँ में जीरा वाली कहावत सी राहत मिली है सरकार में मनरेगा में काम करने वाले समविदा कर्मियों की पांच पीसदी पारिश्ट्रमिक में बढ़ होतरी की गए ये नियम भी पात सार से ज्यादा वक्त से काम करने वाले सम्विदा कर्मियों पर ही लागू होगा तो साथ दिन पहले हट आए गए हजारों सम्विदा कर्मियों में महस 25 सो सम्विदा कर्मी को ही बहाल किया गया है हाला के समीधा कर्मियों की समस्याओं को लेकर कैबिनेट सब कमिटी की पहली बैचक भी हुए समीधी के सहीं जग उर्जा मंत्री बीडी कल्ला ने सारे विभागों को इन कर्मचारियों के आखड़े जुटाने के निर्देश दिये तस्वीर साफ है कि सरकारों के उपेक्षाओं ने समीधा कर्मियों और उनके परिवारों को फुटपात पर फेक दिया है देश से गरीबे दूर करने का बादा करने वाली सरकारे सुनें समीधा कर्मियों का दड़ कि समीधा कर्मी मजदूरों से मारी हालत में जीन को मजबूर है ऐसे में समीधा कर्मी नई सरकार की तरफ उम्मीद भरी रिगाहों से देख रहे हैं कि नई सरकार किसी तरह समिदा कर्मियों को इस बुरी हालत से निकारे भरतराज, जी मीडिया, जैपुर सालों गुजर गए लेकिस समिदा कर्मियों का दर्ध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा और इसी दर्ध पराज चर्चा के लिए हमारे साथ गैस जुड़ चुके हैं जितेंद्र श्रीमाली जी है, प्रवक्ता, बीजेपी से वो हमारे साथ जुड़े को हैं जैपुर स्टूडियो से वहीं पर मनीश गोधा जी, बैस पत्रकार है वो भी हमारे साथ जुड़े को हैं, अशोक सिहाग, प्रदेश संयोजक है, राजस्थान विद्यारती मित्र, शिक्षक संग, जैपुर से वो भी हमारे साथ जुड़े है, महीं पर पर या जाती हूं ठेका मजदूरी अधिनियम 1970 तो आपको याद होगा ना पारित किया गया था संसद में कानून ला दिया गया था बिलकुल याद है 1970 कि ये बात हो चली है और उसके बाद साफ तोर पर ये कहा गया था कि कोई भी व्यक्ति अगर काम करता है किसी ठेकेदार के अंदर लेकिन उसे वेतन अगर सरकार की और से दिया जाता है और एक स्थाई कार्मिक के तरहीं वो काम करता है तो उसका वेतन भी स्थाई कार्मिक के अनुरूप ही दिया जाएगा आखिर इस काम पर आखिर इस आदेश पर इस कानून पर कार्ये क्यों नहीं होता सरकार आत कि ज़रुवत है कि एक तरफ तो समीदा करमचारिय और एक ठेके पर काम करने वाले कांटक्ट की लेबर है इन दोनों में बहुत बढ़ा फार्क है समीदा करमचारी वो है जिनको सरकार ने अनुबंद पर रखा है और ठेके पर जो करमचारी रखे गए हैं वो ठेकेदार की फ लाएं वगरा काम भी कर रही है उसके अंदर वो काम भी करने वाले हैं जिनकों की पैरा टीचर के रूप में रखा गया था जिनकों की आंगनबाडी के कारेकरता की रूप में रखा गया था इन तमाम लोगों को समीदा कर्मी माना गया है और राजस्तान के अंदर कॉंग्रे इसके करमचारी भी है और जिसके अंदर आपके आंगनबाडी के कारे करता भी है और जिसके अंदर पैरा टीचर्स भी है इस तरह के जो समीदा कर्मी है उन समीदा कर्मियों का विस्तरत रूप से पूरी जानकारी हासिल करने के बाद इनको हम ग्रामेंड स्वेच सेक्षा अधिरियम 2010 के अंतरगत इन तमाम लोगों को हम रेगुलर करने की हमने जिम्मेदारी ली है और उसके अंतरगत राजस्तान के उर्जावान मुख्यमंत्री असोग जी गहलोच साब ने तुरंत कमेटी का गठन कर दिया बीडी कल्ला साब के नित्वतों कमेटी का गठन हो गया जरुर्जमंत्री बीडी कल्ला साब में मीटिंग लिए कोशिश करने की बात कर रही है कि ये कोशिश 1970 से ही हो रही है अभी तक अंजाम पर पहुश नहीं पाई है गोश्रापत्र की बात कर ले जाया तो ऐसा नहीं है कि पहली बार इस बिंदू को शामिल किया गया लेकिन क आज तक नहीं हुआ ये कुठारा घात ही है ये बिल्कुल पहले भी किया गया है जितेंदर श्रीमाली जी का रुक कर लते हैं जितेंदर श्रीमाली जी जहां पर 1970 ठेका मजदूरी अधिनियम का हमने जिकर किया इसके साथ 1976 में एक और अधिनियम बना गया था वो था समान वेतन अधिनियम उस पर भी कोई काम नहीं किया आखिर क्यों इस तरहे की जो कुठारा गात है वो समिदा कर्मियों पर किया जा रहा है क्यों सरकार आती है बदल जाती है लेकिन इन पर ध्यान नहीं दिया जा सकता समिदा कर्मियों ने क्या कुछ बिगाड़ा है सरकार का कि यह सारी समस्या कॉंग्रेस के सरकारों के समय में एक बेरोजगारी की समस्या से को दूर नहीं कर पाने के बीच में एक सुनावों को समय देखते वे जो कॉंग्रेस की निती रहती है प्रकार के वंचित जो लोग है उनको तत्काली क्रहत था समयदा कर्मियों को क्यों पांच सार तक ग्राज करने के बाद भी उसी पहार हो मैडम बिल्कुल मैं उसी पहार हो मैडम में तो ये जो हादबार चुनाओ के समय चुनाओ के मोका देख करके जो गरीब पिछड़े और बेरोजगार जो लोग हैं उनको एक छोटा सा टुकड़ा टाइप डाल करके और उनके वोज ले ले इस प्रकार के कॉंग्रेस के सरकारों में ठेक परता की और ठेके के आदार के उपर उनकी स्तती मजदूरों की वही रही जैसे बंधूआ मजदूर पहले की जमानी में होते थे उसी प्रकार के बंधूआ मजदूरों के आलत इसमें हो प्रियाश नहीं कि Dec अगर लुव सरकारी नियुक्ती के अंदर समीदा कर्मी को यह अपणाई करता है तो उसके जो जितने समय उसने काम कर रहा है जैसे एक वर्स से लेके दो वर्स से कम किया है अपना अपने परिवार का खर्चा पानी क्या तीन हजार रुपे में निकल सकता है ठीक है मनीश गोधा साब का रुख कर लेते हैं हमारे साथ जुड़ेक मैं लगाता है मनीश गोधा साब एक दूसरे पर आरोप रत्यारोप लगाना बहुत आसान बात है लेकिन जो व्यक्ति इस परिस्तिती से गुजर रहा है दो चार हो रहा है उस पर क्या बीटती होगी क्योंकि सविदा कर्मियों की ओर से लगातार मांगे उठाई जा रही है धरना प्रदेश बढ़ाए जाता है तो धाई सो रुपए होता है धाई सो रुपए आज के दौर में है कि पूजा मुझा लगता है कि प्रॉब्लम बेसिकली यह है कि सरकारें अपनी बला टालने के लिए मतलब जो बेरोजगारी की जो स्था है उसका स्थाई समाधान तो करना नहीं चाहती सरकारें उसके लिए कोई कॉंक्रीट पॉलिसी बनाना नहीं चाहती उसकी जगए एक इस तरह की वेवस्था करती है कि उनसे उनका काम में निकल जाए और वो जो रोजगार देने का एक जो शगूफा है या नारा है वो भी पूरा हो जाए सरकार का काम सरकारी करमचारियों के भरोसे नहीं चल सकता बहुत सारे ऐसे काम होते हैं कि सरकार को एक्स्ट्रा मैंफोस की जरूत होती है अब उस काम को करने के लिए सरकार संविदा करमियों को भरती करती है संविदा करमी जब भरती होता है तो वो जानता है कि उसके दमाग में कहीं न कहीं कि लालच होता ह कि सुप्रीम कोट ने कोट ने रोक लगा दी है कि आप बैक डॉर से एंट्री नहीं कर सकते हैं तो पहले यह होता था कि संविदा कर्मी आ जाते थे और बाद में से संविदा कर्मी की समस्य का कभी भी मैं मानता हूं कोई स्थाइ समधान नहीं हो सकता मुझे लगता कि कही न कहीं जो इस देश का बेरोजगार उसको खुद को सोचना पड़ेगा कि हम सरकार के इस चंगुल में ना पसे और खुद अपने लिए कुछ ना कुछ करने की सोचे यदि हम इस तरह से कुछ करने की सोचेंगे तभी जाकर कि इसका समाधान सरकार के पास इन चीजों का कोई समाधान नहीं क्योंकि सरकारों के पास वो उतना संसादन है ही नहीं कि आप जितने संविदा कर्मी भरती करते हैं उनको रेगुलराइस कर सकें सरकार हमेशा जब भ सब्सक् hustru. और संविधा कर्मिए को भी सोचना पड़ेगा, पर मुझे लगता सरकारों को भी सोचना पड़ेगा, किसका कोई दूसरा तरीका निकाला जाए जो उनको जरूरत है जिस manpower की उसको करने के लिए उसको हासिल करने के लिए या उनकामों को करने के लिए आउटसोर्सिंग की जाए दूसरे तरीके से उसको काम को करा जाए उस तरीके से आप संविधा कर्मी को रख करके बेरोजगा के साथ चलावा नहीं करना चाहिए मुझे मैं मांगता हूँ बिल्कुर लेकिन अगर पुर्जोर तरीके से मांगों को उठाने की बात हो तो चाहें बीजेपी सत्ता में रही तो कॉंग्रेस के ओर से लगातार इन मांगों को उठाने के लिए साथ दिया गया था मनरेगा कर्म पीछे है क्या कुछ परिशानिया है खुद शुक सिहाग जी आपकी वैसे आप ही बता दीजे पूजा जी पूजा जी कॉंग्रेस ने अपने चुनावी गोशना पत्र में समिधा कर्मियों को स्थाई समधान के लिए का है उसका हम स्वागत करते हैं परन्तु यदि देखा जाये तो पूर्व में इसी कॉंग्रेस सरकार ने विध्यार्थी मित्रों के लिए ऐक सिक्ष्या साय की लिए बरती निकाली थी जिसको बीजेपी सरकार ने रद्ध कर दिया था और 24K63 विध्यार्थी मित्रों को रोड के उपर लाकर करके खड़ा कर दिया थ है उसके अब बात करें कोंग्रेस सरकार की कोंग्रेस सरकार ने इसता ही समधान की बात कहिए कोंग्रेस सरकार करें कि हम आंकड़े जुटाएंगे क्या जो पूर में सिक्सास आए कि आपने भरती निकाली थी चाहिए वो नरेगा कर्मियों के लिए निकाली थी या एनराइचम कर्मिय की जितनी भी तातकालिक समझ से इनका हम तुरंत प्रवाव से समाधान करते हैं और इनके स्थाई समाधान के लिए क्या किया जा सकता है उसके उपर हम विचार करते हैं जिस तरीके से कोंग्रेस वाले बिजेपी के उपर डाल रहे हैं और बिजेपी वाले कॉंग्रेस के उपर डाल रहे हैं परंतु इसके अंदर जो पिसरा है बेलकुल यदि वर्तमान में भी सरकार चाहे तो विद्धाल निजे है कि भरति जो वर्तमान में पहरी भी करवाई जाए जाए बीजेपी हो या फिर कॉंग बैसेसा नहीं किसी एक पर आरोप है दोनों की कि जब भी सरकारे रखी दोनों ही पार्टिया कटगरे में खड़ी हुई है एक बार फिर से रूख कर लेते हैं जितेंदर किनको शीमाली साब आपने सुना उगा क्या कुछा आशोक सहाब साब सबसे पहले विद्यालय भर्ती पर टहकी बात लिए तो उस पर आपकी होई किया खुछ रहेगा आपका है कै करी मैं इस्विद्यारती भति dismiss और विजेपी सरकार primeiro और वी दो चार बरतिया थी जो उस समय जब ये लगातार ये कॉंग्रेस की तरफ से वहाँ पर अनेक ऐसे हम को दान दिखेते हैं रोज जब चुनाओ के समय जब 26,000 शिक्षों को की भरती का मामला आया था तब भी कॉंग्रेस की तरफ से चुनाओ आयों को एप्लिकेशन लगा करके उस को को ये इनके प्रकारेंड केवल किसी कारण से कोट में अटकाने का काम लगातार किया और इस बात को इन्हों ने देखा जब 26,000 लोगों की भरती कि आये कोट ने जब कर दिया और ये कह दिया कि हाँ इसकी बरती कर दी जाए और वो बरती प्रक्रिया चालो गई उस समय भ के साथ में खिलुार थो और यह चालो किया यह बेरोजगारू के कौणी के ओपर बुड़ लगा कर के और उनके साथ में जब कर से सलहा किया उसका ऑफुछना पत्र के अंदर जिस परकार की बात कहीं तो हम यह समिदा करिमागों की और जूंस्तान के बेरोजगार को इस बा जाए जी मैं आपको ये इस बात को बहुत सबस्ट करना चाहता हूं कि कॉंग्रेस की जब सरकार थी 2008 चे लेके 2013 के बीच में उस समय आपको ध्यान होगा तो एक जो पोस्टों के अंदर पर टीचर्स और कोलेज एडुकेशंज के लेक्षर्स थे उसको कॉंग्रेस की सरकार ने बरती किया और आज वो बात ने करवाई दूसरे आज़ी की बात को सुनना नहीं चाते हैं और इस्ति वज़े से चंतान इनको बगर्व सब्सक्राइब कर देखा है और अजबेर के अंदर पार्टी का मंत्री है तरके आगए तरन नकार किया वो क्या देखेगे आपके दोलों के तर्फ कर देखा है आप केवल पार करें चुनाव कर लेंगे पूंच कर रहें इसलिए इतना गवंड करके और आप वे अगर पांच प्रतीशत के बढ़ातरी मानी जाती है तो ढ़ाइसों रुपे क्या यही उम्मीद लगाई थी और क्या इसलिए कोगरिस को सब्ता में लाई थी यह जनिता यह नियुदा कर लें इसलिए इसलिए उम्मीद के साथ मैं आपको यह बात बता दू सम्विधा कर्मियों के अंदर सम्विधा कर्मियों के लिए पिछली सरकार ने सम्विधा कर्मियों पर दॉस को अजुद दो जार पांच और गलत तरीके से सब्सक्राइब नहीं मिला है ने तो बीजेपी सरकार बली है और नहीं कॉंग्रेस सरकार बली है इस बात का दुख है मडम के अंदर वसंद्रा जिने पोस्टर लगा कि अब मैं खुश हूँ नहीं गादा कर्मियों को जो लोग इसके करमचारियों को पोस्टिक दे दी आप आप ने चुना में चुटे आपने उन्टी बाते और वास्ता में दोज़ाइब करमचारियों को नुट्या दी आप बेरोज आज भी 562 करमचारी लोग जुमिस के आज भी इनके जी को रो रहे हैं और इन्हों ने जूटे एड लगाए कि हमने 900 लोग जुमिस के करमचारियों को आप तो 5000 पतनका ये माने के लिए त्यार नहीं है वसंद्रा जी ने अपनी फोटर देखर के पोस्टर लगाए तो आप पढ़ा दीजे ना आपने 500 बढ़ाने के लिए आप सरकार में आये हैं समीदा कर्मियों को नियमती कर्ण की बात की है जितेंद्र जी आपने भी जब धोशना पत्र जारी किया था जब आप तो आप उस जाविए कि बार ने बता दीजे कैसे बला कर सकते हैं जितेंद्र जितेंद्र स्वाल पता दीजे वर्तमान में जो 6000 विद्यार्ति मित्र वंचीत हैं रोजगार से क्या आप उनको रोजगार दे रहे हैं और जो विद्धाले साइक बढ़ती वर्तमान में नयाईक परक्रिया के अंतरगत अठकी हुई है क्या लोग सवाचुनाव से पहले पहले आप उसका समाधान करवाने जा रहे हैं देखिए मैं आपको बहुत इसपस्ट कर दूँ संवीदा कर्मियों के लिए राजस्तान सरकार का इसपस्ट वक्तव है और वो वक्तव यह है कि सुप्रिम कोर्ट की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जो नियमित होने की जिनकी इस्तती है क्योंकि सारे लोग नियमित हो नहीं पाएंगे वो नियमों में नहीं आते जितने लोग डियमों में आ रहे हैं सुप्रिम पोर्ट की गाइडलाइन के लुसार यह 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 जोदा साहब पहली साब करने के निर्देश्ट कर दिया गया है उन्चा मुश्ट लगता है पहली इस बार उम्मीत तो जगी है सम पहुंच पाएगा उम्मीड जो लगाए बैटें समय नहीं क्या वो कुछ हद तक पूरी होती कोई नजर आएगी आप से जान लेते हैं क्या कुछ फिलाल यह तमाम जो सिनारियों बनता है उससे उम्मीड लगाई जा सकते हैं पूजा मैं साफ तर पर आपको कहूं कि यह जो कमिटियां बनती हैं यह चीजों को लिंगरान करने के लिए बनती हैं बहुत सीधी से बात है सरकार में कई सब कमिटी बनती है पिछली सरकार में बनी थी उसकी पिछली सरकारों में बनी थी यह लेते रहेंगे आकड़े लेत लेते रहेंगे और समय समय पर कुछ न कुछ देते भी रहेंगे लेकिन कभी भी स्थाइस समाधान हो ही नहीं सकता समस्या का क्योंकि आपके पास लगभग आप जितना काडर है न सरकार का उसका लगभग 25 परसेंट 20 परसेंट के आसपा संविदा करमी हैं आप कहां पर उनको नियमित करेंगे और कैसे करेंगे कहां से लाएंगे इतने रिसरोस और यदि आप उनको नियमित करेंगे तो अर्ट योग आकर के रोज हर साल बेरोजगारी की भीड में शामिल हो रहे हैं उनको सम्धा कर्मियों को इस मुश्किल हालात से बढ़ं सरकार क्या बाहर निकाल 47 प्रतीशत लोगों ने हा में दिया और 53 प्रतीशत लोगों ने ना में दिया यानि लोगों को भी ये उम्मीद नहीं है कि सरकार अजबार समिधा कर्मियों को इस मुश्किल से इस मुश्किल भरे समय से रिकार पाएगी आप सवाए हमारे साथ इस बहुत ने शामिल हुए हमारे साथ जुनियों उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया तमान जान करे के लिए हमसे बात चीट करने के लिए और इती के साथ फिलाल यूजन यूज में इतना ही लिए